अगर आपके घर में फ्रिज है तो सर्दियों में भूल कर भी ना करें ये गलतियाँ। आइए जानते हैं कौन कौन सी गलतियाँ हैं। पहला, फ्रिज को दीवार से सटाकर रखना। सर्दियों में घरों का तापमान कम होता है, ऐसे में फ्रिज को दीवार से सटाकर रखने से उसकी ठंडक बाहर नहीं निकल पाती है। कम प्रेशर को ज़्यादा काम करना पड़ता है, इससे कंप्रेसर ओवर हीट हो जाता है और फ्रिज ख़राब हो सकता है। दूसरा, फ्रिज में ज़्यादा सामान भरना। सर्दियों में लोग अक्सर ज़्यादा सामान फ्रिज में भर देते हैं, इससे फ्रिज को ठंडा करने में मुश्किल होती है और कम प्रेशर पर ज़्यादा दबाव पड़ता है, इससे उनके ख़राब होने की संभावना होती है। इसलिए फ्रिज में ज़रूरत से ज़्यादा सामान ना भरें। तीसरा, फ्रिज को गर्म जगह पर रखना। फ्रिज को कभी भी गर्म जगह पर न रखें, यह फ्रिज के ख़राब होने का सबसे आम कारण होता है। सर्दियों में भी फ्रिज को सीधे हीटर या अंगीठी के पास न रखें। फ्रिज को हमेशा ठंडी और हवादार जगह पर ही रखें। चौथा, फ्रिज की नियमित सफाई न करना। फ्रिज के अंदर जमा बर्फ़ और गंदगी कम प्रेशर पर अतिरिक्त दबाव डालती है। साथ ही फ्रिज के अंदर जमी गंदगी भी उसे ख़राब कर सकती है, इसलिए फ्रिज को नियमित रूप से साफ़ करते रहें। पांचवा, वोल्टेज फ्लैक्चुएशन। बिजली के उतार चढ़ाव से भी फ्रिज ख़राब हो सकता है। इसके लिए आप वोल्टेज स्टेबलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही फ्रिज को बार बार न खोलें, इससे ठंडी हवा बाहर निकल जाती है और कम प्रेशर को ज़्यादा काम करना पड़ता है। आइए जानते हैं किचन की कुछ सफाई और कुछ महत्वपूर्ण बातें। किचन को साफ़ रखने के लिए ये टिप्स अपनाएं। किचन को रोज़ाना साफ़ करें। खाना बनाने के बाद जल्दी से सफाई करें। बर्तन साफ़ करने के बाद उन्हें तुरंत सही जगह पर रखें। कचरे के डिब्बे को हमेशा साफ़ रखें और थैली को रोज़ बदलें। किचन कैबिनेट को साफ़ करने के लिए सफ़ेद सिरका और लिक्विड सोप का इस्तेमाल करें। गैस के चिकनाई साफ़ करने के लिए क्लीनर का इस्तेमाल करें। फर्श को साफ़ करने के लिए पहले थोड़ा सा बर्तन धोने वाला गीला साबुन डालकर रगड़ें, फिर पोंछें।
तेल के दागों को साफ़ करने के लिए गर्म पानी में दो बड़े चम्मच डिश वॉशिंग लिक्विड मिलाएँ। इस घोल में स्पंज डुबोकर दाग वाली जगहों पर स्क्रब करें। किचन की खिड़कियाँ खुली रखें ताकि खाना पकाने के बाद जमा होने वाली भाप, नमी, गंध और धुआँ बाहर निकल सके। रेफ्रिजरेटर के पीछे और नीचे साफ़ करें। बेकिंग शीट को साफ़ करने के लिए बेकिंग पाउडर छिड़कें, हाइड्रोजन पेरोक्साइड स्प्रे करें और फिर बेकिंग पाउडर की एक और परत लगाएँ। किचन हमेशा रहेगा चमकता। अपनाए दादी माँ के ये देसी नुस्खे। अगर आपका किचन लाख कोशिश के बाद भी गंदा रहता है तो आपको इस वीडियो में बताए गए टिप्स का काम आ सकते हैं। सिंक की सफ़ाई करने के हैक। सामग्री: एक कप डिटर्जेंट, छः चम्मच सफ़ेद सिरका, एक बोतल हल्का गुनगुना पानी, एक ब्रश। बनाने का तरीका: इसका इस्तेमाल करने से पहले एक बोतल में डिटर्जेंट डाल दें। किचन सिंक खोलने के तरीके। फिर इसमें हल्का गर्म पानी डालकर बोतल बंद कर दें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। इसके बाद बोतल में सफ़ेद सिरका डाल दें और इसे सिंक की नाली में डालें। आप इसका इस्तेमाल लगभग दिन में दो बार करें। ऐसा करने से आपका किचन का सिंक बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। शीशे के सामान को साफ़ करने का तरीका। अपने कांच और शीशे को साफ़ करने के लिए कपड़े का उपयोग किया होगा। ऐसा करने से कई बार शीशे साफ़ होने के बजाय और गंदे नज़र आते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि कपड़े के धागे शीशे पर चिपक जाते हैं। इसकी वजह से महिलाओं का और काम बढ़ जाता है और सारी मेहनत की बेकार हो जाती है। इसलिए आप शीशे को अखबार की सहायता से साफ़ कर सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं। क्या करें, एक खाली स्प्रे बोतल लें और फिर उसमें आधा सफ़ेद सिरका और आधा पानी भर लें। फिर इसे अच्छी तरह हिला लें और शीशे पर स्प्रे करें जिसे आपको साफ़ करना है। अब एक अखबार की मदद से इसे साफ़ कर लें। टाइल्स की सफ़ाई करने के हैक्स। आजकल हर किचन में टाइल्स लगे होते हैं क्योंकि यह किचन को एक खूबसूरत लुक देने का काम करते हैं। अगर उसे साफ़ करना भी बहुत मुश्किल होता है। अगर आपके लिए भी टाइल्स साफ़ करना सबसे मुश्किल काम है तो आप उन्हें इन टिप्स की सहायता से चुटकियों में साफ़ कर सकती हैं। कैसे आइए जानते हैं क्या करें। एक स्प्रे बोतल में एक कप सिरके के साथ आधा कप बेकिंग सोडा मिला लें। टाइल्स पर इस लिक्विड का स्प्रे करें और इसे टूथब्रश से हल्का हल्का साफ़ करें। अगर इससे भी गंदगी नहीं निकलती है तो आप घोल में आधा कप लिक्विड साबुन भी मिला सकती हैं। किचन में जंग को साफ़ करने के हैक्स। किचन में लगे जंग को साफ़ करने के लिए बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकती हैं। बेकिंग सोडा के अंदर एक्सफोलिएटिंग गुण पाए जाते हैं, जो चीज़ों को साफ़ करने का काम करते हैं। अगर बेकिंग सोडा के साथ नींबू मिला दिया जाए तो यह ज़्यादा अच्छी तरह से काम करेगा। इसके लिए आप सबसे पहले पानी को गर्म करें और उसमें नींबू का रस मिक्स कर लें। अब आप इस मिश्रण में बेकिंग सोडा डालें। ओवन की ग्रिल को साफ़ करने के लिए हैक्स। इसके बाद जंक वाली जगह को इस घोल की सहायता से साफ़ करें। इसके बाद टूथब्रश से जगह को रगड़ें और साफ़ पानी से धो लें। आपकी जगह अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगी और इसमें नई जैसी चमक भी आ जाएगी। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो में बताए गए हैं पसंद आएँगे। अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी तरह की कुकिंग टिप्स जानने के लिए sandhya ki cooking से जुड़े रहें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।